प्रदेश में भले ही बिदान सभा के आम चुनाओं में अभी 11 महीने बचे हुए हैं लेकिन अभी से टिक्टों को लेकर कयास लगाय जाने लगे हैं माना जा रहा है कि मद्द प्रदेश में कॉंग्रेस की कमनला सरकार गिरा कर भाजपा को सत्ता में लाने बाले सिरी मंत के कई समर्थक बिदायकों के टिकेट पर भाजपा आलाकमान कैची चला सकते हैं फेलहाल जिस तरह इसे संकेत मिल रहे हैं उससे माना जा रहा है कि कम से कम आधा दरजन सिरीमंत समर्थक इस बार टिकेट से बंचेत रह जाएंगे उन्हें टिकेट नहीं दिया जाएगा इनमें से तीन मंत्रियों के नाम चर्चा में बने हुए हैं यह बे मंत्री हैं जिनकी कारिय प्रणाली से सरकार से लेकर संगठन तक खुस नहीं है यही नहीं इनकी कारिय प्रणाली से संग भी नाराज बताया जाता है कहा तो यह भी जा रहा है कि दल बदल के समय उप्चुन में टिकर देने हुआ मंत्री बनाए जाने का जो बादा किया गया था उसे भाजपा पूरा कर चुकी है इसके अलाबा हारने बाले बिधायकों को निगम मंडल की कमान देकर उने मंत्री पत का दर्जा देने की सर्थ पर भी अमल किया जा चुका है इस बजाए से अब स्रीमंत और उनके समर्थक बादा खलाफी का कोई आरूप भी नहीं लगा सकते हैं बताया जाता है कि दल बदल के पहले तैकी गई सर्थ में सिर्फ एक बाद टिकर देने की बात ही सामिल थी इस बीच मिल रहे संकेतों की बज़ए से सिरीमंत समर्थक बहुत से नेताओं को अब तर सके हैं यही नहीं अब उनके इलाके में भी पकड़ कमजोर लग रही अगर पार्टी की सूत्रों की माने तो उसके द्वारा बिदान सभा चुनाओ के लिए पैमाना तैकिया हुआ है जिसके मताबको नेताओं को ही टिकर दिया जाएगा जिनके ना केबल छवी अच्छ किनारा कलेगे यही बजाए है कि भाजपा संगठन वा सरकार चुनाबी साल से ठीक पहले अलाग अलाग इसतर पर तीन सर्वे करा चुकी है माना जा रहा है कि चुनाओ से पहले इसी तरह के सर्वे के दो दोर और आ सकते हैं और महराज समर तक विदायकों की टिकेट कट सकत आई है ख़बार एकस्प्रेस नीज़ की विवरो रुपां फार्म ट्रेक लेकर आया है तिवहार धमा का अब ट्रेक्टर खरीदी पर पाए एक सुनिश्चित अफार किसानों के लिए फार्म ट्रेक ट्रेक्टर बना अभी तक का नम्मर वन ट्रेक्टर तो देर किस बात की टेक्टर खरीदने के लिए अभी संपर्क करें भूपिंदर पडर्या 94-25, 99-99-20 हमारा पता है पडर्या टेक्टर से सोरूम चांदपर रोड रहे लिए